लोग शमसी साहब मेरा आप से सवाल ही होगा कि जो मुसाद है उसकी पनेट्रेशन तो मिडल इस्ट में बहुत है मतलब अगर ये क्लेम जो नियॉक टाइम्स में किया है कि वो डेटोनेटिड बॉम था तो मुसाद तो इरान के अंदर बहुत डीपली पनेट्रेट कर चुका ह मुसाद बड़े अर्से से सिर्फ एरान नहीं बल्के पूरे मिडल इस्ट में बहुत बड़े पैमाने पर पैनेट्रेट कर चुका है और काफी अर्से से यहां एक्टिविटीज में इंवाल्व है मैं हमेशा इंडिया और इस्राइल यह दो मुल्क हैं जिने आई सी एस कहता हूँ इनहेरेंटली क्रिमनल स्टेट्स हैं यह और यह हमेशा से इन एक्टिविटीज में इंवाल्व रही है और जहां इनको मकस्द होता है और सिर्फ इसमाइल हनिया की शहादत नहीं हुई इस या M16 यह जितने भी बड़ी बड़ी एजन्सी हैं इनके दूसरों मुल्कों हैं चूंके इनके अपने इंट्रेस्ट्स हैं वेस्टेड इंट्रेस्ट्स हैं इसलिए उनको अचीव करने के लिए इन्हें उन मुल्कों में अपने जो स्लीपर सेल्स रखने होते हैं और इन्ह सपोर्टेड होते हैं भाई लोकल एजनसी अब यह डिपेंड करता है कि इस पर्टिकुलर केस में किस लोकल एजनसी ने उनको सपोर्ट किया तीक है इस बात पर नहीं शायद इतिफाक कर सकूंगा नियॉयॉक टाइम की स्टोरी से कि दो महीने पहले से वह बहुत रखा वा थ बिकाज यह बहुत ही फारफेश्ट किसी पा आइडिया है कि दो मीने पहले किसी को पता था जी इरान में इसमाइल हनिया साभ आके इस कमरे में रुकेंगे तो वो चीज मुनासिब नहीं है लेकिन हाँ दो चार रोस पहले जब ये चीज फाइनल हो गई होगी कि इसमाइल ह इसमाइल हनिया था और ये इसमाइल हनिया था आज से नहीं बलके बहुत अरसे से इनका टार्गेट थे मुझे इतिफाक हुआ है उसे मुलाकात का और बड़ी पावर्फूल और बड़ी कदावर और बड़ी इस्परेशनल किसम की शक्सियत थे और यकीनन वो उनका एक ऐसा जो साथ अक्तूबर के हमास एक्षन के बाद से बहुत ज्यादा मतलूब थे थे लाव साथ को और उन्होंने काम दिखा देए आज की ही खबर है कि एक पाकिस्तानी नाशनल को यूएस में डिटेंड कियावा है आसिफ रजा मर्चंट और उनको एरान से उनका एक लिंक क्रिएट किया गया गया और उनको ये कहा गया है कि वो जो थे वो कुछ प्लिटिकल असाइसिनेशन के लिए वहां गये थे और व 27 से 48 गंटे के अंदर अंदर दुनिया की कोशिश होती है कि किसी तरह पाकिस्तान का कोई कनेक्शन निकलाए तो इस पे तो यकिनन अभी वहां पे इंवेस्टिकेशन हो रही है और मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत पड़ा सुबूत उनके हाथ लगा है क्यूंकि अगर होता तो अब तक वो अलड़ी उसको हाइलाइट कर चुके होते हैं और दुनिया के सामने पेश कर चुके होते हैं लेकिन बारहाल उस पर भी इंवेस्टिकेशन हो रही है मैं जो पिछला पॉइंट था न्यूक्लियर वाला मैं अगर थोड़ा सा उसमें एड़ कर दू 2022 के एक बैनुल अक्वामी कॉंफरेंस में मैंने एक पेपर पढ़ा था और उसमें कहा था कि मार्च 2025 तक एरान एक न्यूक्लियर वापन स्टेट बन जाएगा और अब उसमें ज्यादा वक्त नहीं है आई थिंक आट दस महीना ही रह गया है मार्च 2025 में और हो सकता है मेरी एसेस्मेंट दुरस्त निकले तो इस लिहास से भी इसराईल पे इस वक्त यह चीज़ लाजिम है कि वो मार्च 2025 से पहले पहले किसी भी तरह किसी भी बहाने से एरान पे हमला करके उसकी न्यूक्लियर फैसिलिटीज को किसी तरह डिस आम या डिसमेंटल या डिस्ट्रॉई कर सके तू आट एकस्टेंट और जैसे के इलाली साब ने फरमाया कि उनकी बड़ी अच्छी प्र राउंड में प्रोटेक्टेड प्रिसम की फैसिलिटीज हैं तो उसकी यकिनन वो प्रैक्टिस कर रहे हैं और आपको याद होगा कि अमेरिका के पास उस तरह की केपिबिलिटी है तोरा बोरा की बॉम्बिंग आपको याद होगी वो दीप पैनिट्रेशन और अर्डेंट म काम हो सकता है दूसरा इसमें भी मेरे जो दूसरे दो एक्सपर्ट्स हैं ज्यादा बेतर कमेंट कर सकेंगे कि इस्माइल हनिया कोई नया टार्गेट नहीं थे इसराइल के वो रहाइश पजीर हैं गतर में और बड़े अर्से से वहां पर हैं लेकिन आप गोर करें कि उनको कतर में नहीं मारा गया बिल्कुल बिल्कुल बास तोर पर इरान में जब वो आए हैं तो उनको टार्गेट किया गया है और वो एस्टेट गैस थे और इरान की जिम्मेदारी थी उनको प्रोटेक्ट करना वह चाए कुछ भी होता तो इस चीज़ को भी मैं समझता हूँ जहां पे कोई मकसद है इसराइल का भी और अमेरिका का भी वो मकसद हमें उस दिन वाज़ हो गया था कि जब नेतन याहू अमेरिकन कॉंग्रेस से खताब करते वे कह रहे थे कि एरान जो है वो सेक्टेरियन इसम पहलाना चाहरा है और सेक्टेरियन फॉर्ट लाइन्स को हाइलइट किया है जो अब तक कभी को प्रोग्याइम में नहीं हाइलाइट हुआ हूअ था कि उन्हों उन्हें एक बाहना चाहिए था जी जी और फिर उसे मुस्लिम उम्मा में भी कुछ ऐसे मुमालिक हैं जिने इस बात पर तयार करना होता है कि इसराइल किसी दूसरे मुस्लिम मुल्क पर जो हमला करने जा रहा है तो वहां से आवाजें ना उठें को क्योंकि इसराइल के इर्द गिर्द तमाम इसलामे मुमालिक है ठीक है बहुत आपने इंटरिस्टिंग सवाला दो टाएं जाज़ावलाक शमसी साब चीन और रूस इसमें क्या किवदार अलग कर सकते हैं कुछ बयानात आ रहे हैं चीन और रूस कह रहे हैं और रूस को स्टडी करने से पहले हमजा रफ़स साब की बात से इतिफाक करूंगा कि OIC के जो मुमालिक हैं वो इस वक इंतहाई जबरत तरीचे से अपने अपने रिजीम्स के इंटरेस्ट को गार्ड कर रहे हैं उन्हें इस चीज़ से कुछ लेना देना नहीं है कि फलस्तीन में बचे शहीद हो रहे हैं या औरतों के बालों से बारूत की बदबू आ रही है अस्पताल खत्म हो चुके हैं डॉक्टर नहीं है स्कूल खत्म हो चुके हैं और अगर स्कूल की कोई बिल्डिंग भज भी गई है तो वहां पे कोई तालिबल मौजूद नहीं है कोई जिन्दा नहीं बचा सब शहीद हो गए अब आजाएं रूस और चीन की तरफ इन्हें अभी थोड़ा और वक्त लगेगा अपने आपको इंटरनाशनल पॉलिटिक्स में एसर्ट करने अभी दुनिया पुरी तरह मल्टी पोलर नहीं हुई है अभी यूनी पोलरिटी ही चल रही है और इसलिए अमेरिका जल्दी में है जाहिर एजराइल जल्दी में है कि दो हजार पचीस मार्च से पहले पहले जब इरान शायद न्यूक्लियर हो जाए मेरे इसाब से कि उससे पहले पहले हम इरान का बदबस्त कर लें क्योंकि एक बार इरान न्यूक्लियर हो गया और दूसरी तरफ चाइना और रेशिया एफेक्टिव हो गए और डी डॉलराइजेशन का प्रॉसेस अगर 30% को क्रॉस कर गया उसके बाद ये बात फिर अमेरिका के हातों से निकल जाएगी और इसराइल के हातों से भी फिर निकल जाएगी गो के इसराइल के पास इतनी ताकत है कि वो अपना दिफा कर सकता है लेकिन फिर वो इतना ओफेंसिव नहीं रह जाएगा इस रीजन में अगर अमेरिका की ताकत उससे चली जाती है इसलिए इनकी पूरी कोशिश हो रही है कि इससे पहले कि ब्रिक्स और SEO और जो गलोबल साउथ का कॉंसेप्ट है जिसको चाइना लीट कर रहा है वो चीजें एफेक्टिव हो और डॉलर मार्किट खतम हो और अमेरिका का इंफ्लोइंस कम हो क्यूंके अमेरिका की मوجودा ही हूकूमत तारीख बाइडन गौर्णेंट को या बाइडन अडमिनिस्टेशन को शायद कमजोर तरीं अडमिनिस्टेशन के तोर पे देखेंगी क्यूंके बाईडन अपने 4 सालह दोर में जो कि अभी तकरीमा 9-4 महिने रहते है इस अरसे के दौरान ना वो रेशिया को डिटर कर सके के वो यूग्रेन पे हमला करे ना वो रेशिया को डिटर कर सके के वो नौर्थ कोरिया को विजिट करके उसके साथ और ज्यादा स्ट्रेजिक रिलेशनशिप बढ़ाए ना वो चाइना को डिटर कर सके के वो में होना चाहिए और दो ICJ अब बहुत करीब है अपने किसी फैसले पर लेकिन OIC का मैं यकीनन हमदा साब के दाइद करूँगा कि हमें किसी किसी किसिन की कोई उम्मीद है ICJ ने स्पाइन दिखाई है और ICJ ने नेतन याहो को क्रिमिनल करार दिया है और आपने बहुत अच्छा एकॉनमिक पारडाइम में जो चीज़े समझाएं ये भी एक इंट्रस्टिंग चीज़े है जहुलक शम्जी साब आपको जिस पर कॉमेंट करेंगे पलिस्टाइन के जो मामलात हैं इसी तरह के ही रहेंगे अनफॉचनेटली लेकिए अपनी जहनियत और चालाकियों से क्रिस्चिन्स को और मुसल्मानों को लड़ाया है वो खुद ब्राहरास्त कभी नहीं लड़ते और आज भी जो कुछ हो रहा है गिंती के कुछ हवावाज हैं या कुछ फौजी हैं जो यहुदी हैं वाकि सारी जंग जो है वो क्रिस्चिन्स के असलहे पे मुसल्मानों के खिलाफ हो रही है और ये तारीफ भी यही कहती है औ असलमान शायद उस वक्ष भी खामोश था और आज भी खामोश है और हर मुलक इस वक्ष जितने भी मुलक इस वक्ष इसराईल के इर्थ गिर्थ हैं मुसल्मान मुलक हैं सारे और उनकी तमाम हुकुमतें आप देखें कितना बड़ा कॉन्फलिक्ट है अवाम में और रिज है अपने फलस्तिनियों के लिए लेकिन इन तमाम मुलकों की रिजीम्स और हुकुमतें आप देखें किस कदर तुन दही से इसराईल के आपजेक्टिव में उनको सपोर्ट कर रही हैं यानि खामोश रहना जल्म के खिलाफ खामोश रहना जल्म को सपोर्ट करने के परावर है आप यह नहीं कह सकते कि मैं न्यूट्रल हूँ क्योंके न्यूट्रल आप सिर्फ उस वक्त तक ही रह सकते हैं जब तक अनार्म्ड सिविलियन्स गरीब ना शहीद हो रहे हमारा तालोग उस मजभ से है जिसके जिसके लिए हिदायात यह थी कि जंग के दौरान भी आपने आपने दरखत नहीं काटने आपने जानवर नहीं मारने आपने बुजर्गों को नहीं मारना आपने औरतों को नहीं मारना आपने बच्चों को नहीं मारना आपने प्रिजनेर्स आफ वार को उस तरह ट्रीट नहीं करना और दुनिया ने वेस्टन वर्ड ने यह सारी चीज कि अम्ने जो हिदायात दी थी जंगों में कि अपने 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 कमाडर को कि आपने कमांड के दुरान इस तरह फालो करने उन सब को फालो करके युएस-फ़। लेड वेसटरste रर्ड कहां से कहां पहुंच गया और हमारे जितने भी उम्मा के मुलक हैं अगर हम उम्मा कह रहे हैं तो वो इस तमाम के तमाम सिर्फ अपनी पबलिक उपीनियन को डिस्रिगार्ड करके अपने रिजीम को प्रोटेक्ट कर रहे हैं क्यूंकि इसराइल उन्हें बाकाइदा धंकी देता है अगर ने गाजा में प्लेस्टीनियों की मदद के लिए आने की कोशिश की तो अगला निशाना तुम होगे और हम फोरां दबक के बैड़ जाते हैं ये बड़ी बड़किसमती की बात है बड़ा दुक होता है इस मौजू पे बात करते हुए लेकिन जाहर है हमें बात करना जरूरी है हमारे फरे खायर만 निशींद पात कि आमरीका में हमें प्रोटेस्ट रिखते हैं यू के में प्रोटेस्ट रेखते हैं आए लोग फलेस्ते 2020 की इसराइल के पास ऐसी ताकत है कि जो वो मच्भूर निए पाते है स्वाइल को कि यह सब रो करें